हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ Singhkori Education में, जिसका उद्देश्य है आपको अच्छे से अच्छे नंबरों से पास करवाना, आपको ना केवल पास करवाना, मेरिट में लेके आना, बेस्ट से बेस्ट रिजल्ट लेके आना। ठीक है, स्वागत करती हूँ आपका 10th बी हिंदी के लिए, जिसमें, जिसके लिए आपको थोड़ी सी परेशानी हो रही थी और जिसका एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट लेसन लेकर मैं आज आपके लिए आई हूँ और इसकी आपको आवश्यकता पड़ने वाली है क्योंकि इंपॉर्टेंट लेसन है, आपकी पुस्तक संचयन से लिया गया है, टोपी शुक्ला इस लेसन का नाम है और इसके जो लेखक हैं वो हैं राही मासूम रजा। ठीक है, राही मासूम रजा का ये लेसन है, ये कहानी है एक तरह की। इस कहानी के द्वारा राही मासूम रजा ने ये आपको बताया है, हम सबको बताया है कि दो बच्चे, जो बच्चे होते हैं वे कभी भी धर्म में भेदभाव नहीं करते हैं, धर्म के आधार पर एक दूसरे से भेदभाव नहीं करते हैं। वो दोस्ती करते समय ये कभी भी नहीं सोचते कि ये दूसरे धर्म का है, ये ये मेरा दोस्त नहीं बन सकता, ऐसा उनके दिल में और दिमाग में कभी भी कुछ भी नहीं होता। तो ये चीज है, इस कहानी के माध्यम से लेखक आपको बहुत कुछ बताना चाह रहे हैं जो कि आज के वर्तमान परिप्रेक्ष्य में भी हमें समझने की आवश्यकता है। तो ठीक है, जल्दी से हम जान लेते हैं इसकी क्या कहानी है, इसका सारांश क्या है, क्योंकि समय है हमारे पास कम और कम समय में हमें अधिक से अधिक जानकारियां देनी है, आपको अपने साथ जोड़ना है, आपको ये बताना है कि आपने अच्छे से अच्छी तरह से किस तरह से आपको अच्छे नंबर मिलने चाहिए, किस तरह से आपको पूरे नंबर मिलने चाहिए। तो उस चीज़ को हम लेकर आए हैं, हम आपको बताने आए हैं कि आपको अब इसमें क्या करना है। ठीक है, चलिए देखते हैं इसकी सबसे पहले एक कहानी कि क्या इसकी कहानी है, क्या उसमें आपको दिखाया गया है, क्या आपको बताया गया है और इसका क्या उद्देश्य है इस कहानी का, और कब जो इसमें लेखक हैं वो आपको क्या समझाना चाह रहे हैं, क्या बताना चाह रहे हैं। सबसे पहले जानते हैं इसकी कहानी। ठीक है, इसमें क्या है, दो बच्चों की कहानी है, एक का नाम है टोपी शुक्ला और दूसरा उसका जो मित्र है वो है इफ़न। तो इफ़न जो है वो उसके बहुत ही गहरे मित्र हैं। इफ़न के जो पिता हैं वो कलेक्टर हैं और वहाँ पर वो अपने परिवार के साथ रहते हैं। जो टोपी शुक्ला हैं उसके पिता डॉक्टर हैं, वो अपने परिवार के साथ रहते हैं। दोनों के घर में दादी, मम्मी, पापा, भाई बहन सब हैं। दोनों ही एक दूसरे से के बहुत ही गहरे मित्र हैं। ठीक है, देखिए, समझिए इस कहानी को। कहानी समझने से आधी से ज़्यादा आपकी परेशानी खत्म हो जाती है। आपका इतना बड़ा जो लेसन है वो थोड़ी सी चीज़ में आ जाता है और एक वो थोड़ी सी चीज़ को सुनने से आपको सारे प्रश्नोत्तर आप आराम से कर सकते हैं। एक बार जब प्रश्नोत्तर कर लेंगे तो पूरा लेसन, पूरे प्रश्नोत्तर आपके दिमाग में हमेशा के लिए सेट हो जाएंगे। उस दिमाग में सेट करने के लिए आपको इस वीडियो को देखना होगा, समझना होगा, सुनना होगा और उसके लिए एक लाइक तो करना ही होगा। तो एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और उसके साथ साथ हम आगे बढ़ते हैं अपनी कहानी पर। तो ये दोनों बच्चे बहुत ज़्यादा गहरी मित्रता में हैं। दोनों मित्र एक दूसरे से मिलते हैं, बात करते हैं, दोनों की बहुत पड़ती है। अच्छा, जो टोपी शुक्ला है वो इफ़न के घर जाते हैं और इफ़न की जो दादी है वो टोपी शुक्ला को बहुत प्यार करती थी। जो उसकी दादी है वो पूर्व दिशा की थी, पूरब से आई थी, तो उनकी भाषा में, और वो जमींदार की बेटी थी, तो उनकी भाषा में, उनके खाने पीने में, इन सब चीज़ों में उनको जो अपना घर था, क्योंकि वो बहुत पहले क्या होता था, बहुत थोड़ी छोटी उम्र में शादी हो जाया करती थी, तो बहुत छोटी उम्र में उनकी शादी हो गई थी। वो तब से एक मौलवी से शादी होने की वजह से जो जब वो लखनऊ शादी करके आई तो उनके घर का जो माहौल था, जो वातावरण था, वो बहुत ही तरीके वाला, मतलब धर्म के हिसाब से चलने वाला, मुस्लिम धर्म के हिसाब से चल-, चलने वाला, उसको फॉलो करने वाला था। तो उस हिसाब से उनको अपने घर की उन सब चीज़ों की बहुत याद आती थी। जो हमारा बचपन होता है उसे हम कभी भी नहीं भूल पाते, ये हम सब जानते हैं। तो ठीक है, उसकी जो दादी थी वो टोपी शुक्ला को बहुत प्यार करती थी। इफन का मित्र था टोपी शुक्ला, जब वो उसके घर आता था तो उसकी दादी के साथ बैठ के उससे बातें करता था, उनकी भाषा में बोलता था। दोनों एक ही तरह की भाषा बोलते थे और एक दूसरे को बहुत समझते थे, एक दूसरे से भावनात्मक तो रूप से एक दूसरे से जुड़ गए थे। भावनात्मक रूप से जब एक दूसरे से हम जुड़ जाते हैं तो हमें उस बंदे की कंपनी, उस व्यक्ति की कंपनी में बहुत ही अच्छा लगना शुरू होता है। और बच्चे जो होते हैं वो कोमल हृदय वाले होते हैं, बहुत ही सॉफ्ट हृदय वाले होते हैं, वो बहुत ही जल्दी उस व्यक्ति से भावनात्मक रूप से जुड़ जाते हैं जो उनको थोड़ा सा भी प्यार देता है, जो उनको थोड़ा सा भी अपनापन देता है। तो सेम हुआ टोपी शुक्ला के साथ, वो उसकी दादी से बहुत ही ज़्यादा जुड़ गया था। इसके बदले में जो उसकी अपनी दादी थी वो उसको प्यार तो करती थी, कोई भी अपना आपको प्यार करेगा, किंतु वो बहुत ही स्ट्रिक्ट थी, कठोर थी। तो क्या हुआ था, एक बार की बात है, क्या हुआ कि टोपी शुक्ला क्योंकि अपने मुस्लिम मित्र के साथ रहता था, तो एक बार खाने के समय में, खाने के टाइम पे उसके मुंह से अपनी माँ के लिए अम्मी शब्द निकल गया। अब अम्मी शब्द, क्योंकि वे पंडित परिवार के थे, शुक्ला आप जानते हैं पंडित लोग होते हैं, तो पंडित परिवार के थे, तो इतना जैसे ही उसने ये बोला तो सारे के सारे लोगों की आंखें फट गई कि ये क्या बोल रहा है, ये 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 क्या सीख रहा है। जब भी बच्चा कुछ उल्टी सीधी बात करता है तो हम एकदम से सोचने लगते हैं कि अरे ये क्या सीख रहा है, किसके साथ रहता है। तो उसकी दादी ने इस, इस बात पे ओवर रिएक्ट किया, उसको बहुत गुस्सा आया, उसको बहुत बुरा लगा कि किसके साथ रह रहा है, क्या कर रहा है, तुम कोई ध्यान रखती हो अपनी बहू पे, यानी कि टोपी की माँ पर वो चिल्लाने लगी कि तुम्हें कोई ध्यान है, ये बच्चा कहाँ जा रहा है, किसके साथ रहता है, किससे बात करता है, जरा ध्यान रखा करो। और इसी से उनके घर में बवाल मच गया। अब इससे क्या हुआ कि उस टोपी को इफ़न के से दूर रखने के लिए कहा गया, किंतु वह दूर रख दूर रहने के लिए राजी नहीं हुआ, तो उस पर उसकी पिटाई हुई। और इन सब चीज़ों की वजह से उसको अपनी दादी से मतलब गुस्सा आने लगी, नफरत तो नहीं कह सकते लेकिन हाँ गुस्सा आने लगी, उससे उसको प्यार नहीं था क्योंकि वो उस चीज़ को समझती ही नहीं थी, बालपन को समझती ही नहीं थी, उसको अपनत्व देती ही नहीं थी। उनके हृदय में प्यार जरूर था किंतु वो उसे शो नहीं करती थी। तो इस वजह से टोपी को अपनी अपनी दादी की बजाय इफ़न की दादी से ज़्यादा प्यार था।
इस इस बात की वजह से उसने इफ़न से एक बार कहा भी कि ऐसा करते हैं हम अपनी एक दादी जो है ना वो एक्सचेंज कर लेते हैं, तू मेरी ले ले मैं तेरी ले लूँ। तो इफ़न को भी अपनी दादी बहुत प्यारी थी, उसे ये बात बड़ी बुरी लगी, लेकिन खैर उसने मित्र से कुछ बोला नहीं। एक दिन क्या हुआ, इस तरह से वो बातें कर ही रहे थे कि अचानक क्या हुआ कि इफ़न को पता चला कि उसकी दादी की मृत्यु हो गई है। अब उसकी दादी की मृत्यु के बाद जब टोपी शुक्ला उसके घर गया, इफ़न के घर गया, जैसे हर वक्त वो जाता, हर बार वो जाता था, जब वो गया तो उसे ऐसा खालीपन सा लगा कि जैसे आज उसका यहाँ पे कोई है ही नहीं। जिससे हमें सबसे ज़्यादा प्यार होता है, अगर वही व्यक्ति वहाँ पर नहीं है तो वहाँ जाने का कोई मतलब नहीं बनता। तो उसे वो वहाँ पर जाना इतना बेकार लगने लगा कि यहाँ पे अब कुछ भी नहीं है, खालीपन आ गया उसके जीवन में, उसके घर में, उसके घर में उसे अब कुछ भी आकर्षण, आकर्षित करने वाली चीज़ कुछ भी नहीं लगी। तो खैर ऐसा हुआ, उसके बाद दोनों की मित्रता हुई, लेकिन एक दिन क्या हुआ कि इफ़न के पिता का तबादला हो गया, ट्रांसफ़र हो गया और वे दूसरे शहर में चले गए। अब दूसरे शहर में चले जाने की वजह से उनकी जगह पे कोई और आ गया, कोई और एम्प्लॉई आ गया। अब उस आ, क्या हुआ कि इफ़न की दादी चली गई, जिससे टोपी शुक्ला बहुत जुड़ा हुआ था। इफ़न जो उनका खास एकमात्र मित्र था, मित्र था, उससे वो बहुत जुड़े हुए थे, वो भी वहां से चला गया। अब वो क्या हुआ कि मानसिक रूप से जो बच्चा है उसका बालपन मानसिक रूप से वो डिस्टर्ब हो गया, उसको कोई समझने वाला नहीं रहा। वो अपने दिल की बात किससे कहे, माँ अपने काम में लगी रहती थी, दादी हमेशा गुस्सा करती रहती थी, पिता अपने काम में लगे रहते थे। अब उसका ना कोई दोस्त था, ना उसको कोई समझने वाला था। इन सब चीज़ों की वजह से क्या हुआ कि उसकी पढ़ाई पर फर्क पड़ा। नाइन्थ क्लास में वो फेल हो गया एक साल, दूसरे साल उसको टाइफाइड हो गया, दूसरे साल फिर फेल हो गया। तीसरे साल में क्या हुआ कि उसने मेहनत की, उसको कुछ लोगों ने, कुछ उसके जो बच्चे थे, जो क्लासमेट्स थे, उन्होंने कुछ उसको तानेबाजी की। तब उसने कहा कि क्या है, क्या मैं पढ़ाई नहीं कर सकता? तो उन्होंने ये ठान लिया कि नहीं, अब मैं पढ़ के और पास होके दिखाऊंगा। और फिर तीसरे साल में जाके कुछ वजह से वो फिर उन्होंने पढ़ाई की और वो पास हुए। तो ये थी पूरी कहानी। इस कहानी के माध्यम से लेखक हमें ये बताना चाह रहा है कि बच्चे का जो मन होता है वो बहुत ही कोमल होता है, उसे हमें समझने का प्रयास करना चाहिए। वो भावनात्मक रूप से उस व्यक्ति से जुड़ता है जिससे कि उसे प्यार मिलता है, स्नेह मिलता है। तो ये था कहानी का भाव, ये थी आपकी कहानी जिसके माध्यम से जो लेखक हैं बहुत सारी चीज़ें हमें समझाना चाह रहे हैं। ये कौन-कौन सी चीज़ें समझाना चाह रहे हैं, इसमें से कौन से प्रश्न आ सकते हैं, कौन से प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट हैं, कौन से प्रश्न जस्ट लिसन के लिए या सुनने के लिए हैं या सिर्फ एक रीडिंग के लिए हैं। और जिससे कि क्या होता है कि आपकी जब प्रश्नोत्तर आप पढ़ते हैं तो जरूरी नहीं कि सारे इंपॉर्टेंट हो, लेकिन उस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से क्या होता है कि वो जो नॉन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से क्या होता है कि आपकी जो एक कहानी है वो आपके दिमाग में एकदम छप जाती है, आपको एकदम समझ में आ जाती है, तो उनको भी पढ़ना आवश्यक है। लेकिन कौन से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं आपको साथ साथ बताती जाऊंगी, उसका उत्तर आपको किस तरह से लिखना है, कौन से पॉइंट्स देने हैं, कौन से कीवर्ड्स देने हैं, वो मैं आपको आगे बताती चली जाऊंगी। उससे पहले आप एक बार लाइक कर दीजिए वीडियो को और उससे आ, उसके ऊपर कमेंट कर दीजिए अगर आपको समझ में आ रहा है, नहीं समझ में आ रहा, कौन सी चीज़ आपको अच्छी लग रही है, कौन सी चीज़ आपको अच्छी नहीं आ लग रही है, कौन सी चीज़ आपको समझ नहीं आ रही, कमेंट कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। और हम शुरू करते हैं अपने अभ्यास प्रश्न। आ जाइए जल्दी से अभ्यास प्रश्न पर शुरू करते हैं अपने अभ्यास प्रश्न। पहला प्रश्न है, इफ़न टोपी शुक्ला की कहानी का महत्वपूर्ण हिस्सा किस तरह से था? ये मैं आपको बता चुकी हूँ, कोई मुश्किल नहीं है, एक बार रीडिंग करेंगे बिल्कुल आसानी से समझ में आ जाएगा। इफ़न, ये देखो इसमें फा में ऊ की मात्रा लगी हुई है, इसका आपने ध्यान देना है। टोपी शुक्ला कहानी का महत्वपूर्ण हिस्सा है क्योंकि टोपी शुक्ला की पहली दोस्ती इफ़न के साथ हुई ही हुई है। इफ़न के बिना टोपी शुक्ला का जीवन अधूरा है। इफ़न के बिना टोपी शुक्ला की कहानी को समझना समझा नहीं जा सकता। दोनों अलग अलग मजहब के होते हुए भी एक दूसरे से अटूट रूप से जुड़े हुए हैं। सबसे बड़ी बात है दोनों की दोस्ती अटूट है और टोपी शुक्ला का इफ़न जो है वो एकमात्र दोस्त है जिससे वह भावा भावनात्मक रूप से जुड़ा हुआ है। अतः टोपी शुक्ला की कहानी को बिना इफ़न के पात्र के हम नहीं समझ सकते। ये दोनों ही पात्र बहुत इंपॉर्टेंट है और दोनों के ही बिना इस कहानी को नहीं समझा जा सकता। दूसरे क्वेश्चन पे आ जाइए जल्दी से। जो भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होगा वो मैं आपको बताती चले जाऊंगी, समझते चले जाइए। दूसरा क्वेश्चन है, इफ़न की दादी अपने पियर क्यों जाना चाहती थी? ये मैं आपको बताती हूँ। इफ़न की दादी पियर इसलिए जाना चाहती थी क्योंकि वे जमींदार परिवार की बेटी थी। उनके पियर में घी, दूध, दही की भरमार थी। उन्होंने शादी से पहले पियर में खूब दूध घी खाया था। जानते हैं आप गांव का बैकग्राउंड जो होता है, गांव में ये सारी चीजें बहुत ही आसानी से अवेलेबल होती हैं, आप समझ सकते हैं इस बात को। बाद में वे लखनऊ के मौलवी से ब्याही गई थी। अब शादी से पहले वो इस तरह के ओपन एनवायरनमेंट में, ओपन माहौल में, खुले माहौल में रही थी और उसके बाद वो शादी के बाद मौलवी परिवार में आ गई थी। तो मौलवी के साथ शादी होने के बाद एक धर्म का जो रेस्ट्रिक्शन है वो उनके ऊपर लग गया था। इस वजह से मौलवी पति के नियंत्रण में रहना पड़ता था। पियर जाने पर वे स्वतंत्र अनुभव करती थी, लपड़ झपड़ जो जी भर के खूब दूध घी खाती थी, क्योंकि उन्होंने बचपन से वो चीज़ खाई हुई थी, उनको वो चीज़ आकर्षित करती थी, उनको वो खाने का मन करता था। इसी कारण उनका मन हर समय पियर जाने को तरसता था। अगर पियर में कुछ अच्छी चीज़ है जो उन्होंने उनको पसंद है तो वो अवश्य ही वहां जाना चाहेंगे। सिंपल सी चीज़ है। आगे बढ़ते हैं।
इफ़्फ़न की दादी अपने बेटे की शादी में गाने बजाने की इच्छा पूरी क्यों नहीं कर पाई? क्यों नहीं कर पाई? बहुत सिंपल सी चीज है। इफ़्फ़न की दादी अपने बेटे की शादी में गाने बजाने की इच्छा पूरी इसलिए नहीं कर पाई क्योंकि दादी का विवाह एक मौलवी परिवार में हुआ था। ठीक है, ये हम आपको बता चुके हैं। मौलवियों में शादी विवाह के समय जश्न मनाना, गाना बजाना, ये सारी चीजें खराब मानी जा सकती हैं। ठीक है, खराब मानी जाती हैं, तो इसीलिए उनकी आ, बेटे की शादी में वो गाना बजाना ये सब चीजें नहीं कर पाई। ठीक है, आगे बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन बस एक बार रीडिंग वाली चीज है। आगे देखिए, टोपी शुक्ला के घर वाले आधुनिक अम्मी शब्द पर टोपी के घर वालों की क्या प्रतिक्रिया हुई? ये देखिए आ गया है इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन जिसकी हमें थी तलाश। आ जाइए, अम्मी शब्द पर टोपी के घर वालों की प्रतिक्रिया क्या हुई, क्या उनका रिएक्शन हुआ, क्या रिएक्शन हुआ? टोपी शुक्ला के घर वाले आधुनिक होने के साथ साथ कट्टर हिंदू भी थे। उस समय में जो भी परिवार हुआ करते थे कट्टर हिंदू या कट्टर मुसलमान। अब क्या है, अम्मी शब्द मुसलमानों के घर में इस्तेमाल होता है, ये हम सब जानते हैं। किंतु जब टोपी शुक्ला के मुख से अम्मी शब्द सुना तब घर वालों के होश उड़ गए, उनकी परंपराओं की दीवार डोलने लगी, उनका धर्म संकट में पड़ गया। सभी की आंखें टोपी के चेहरे पर जम गई कि उनकी संस्कृति के विपरीत यह शब्द घर में कैसे आ गया, क्योंकि वे एक जो एक कट्टर हिंदू परिवार से थे, तो हिंदू लोग अपने घर में मुस्लिम शब्दों का, उर्दू शब्दों का, मुस्लिम परिवार में प्रयोग होने वाले शब्दों का प्रयोग अपने घर में ये बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। तो उनको ये लगा कि ये जो हमारा पुत्र है, हमारा जो बेटा है, ये मुस्लिम धर्म की ओर किस तरह से आकर्षित हो रहा है, क्यों आकर्षित हो रहा है। तो ये सब चीज के देखकर उनकी ये प्रतिक्रिया हुई कि उन्हें बुरा लगा, उनकी आंखें फटी की फटी रह गई कि ये क्या गलत हो रहा है, ये क्या अनर्थ हो रहा है हमारे घर में। चेहरे पर जम गई, उनकी संस्कृति के विपरीत यह शब्द घर में कैसे आ गया। टोपी ने बताया कि यह उसने अपने दोस्त इफ़्फ़न के घर से सीखा है, तो उसकी माँ और दादी ने उसकी खूब जम के पिटाई की। ठीक है, सिंपल सी चीज है, इसको आप अपने शब्दों में लिखेंगे, कोई मुश्किल नहीं है, बड़ी आसानी से ये हो जाएगा। किंतु ये इंपॉर्टेंट है, इसका आंसर जाने से पहले आप एक बार पढ़ के जाएंगे। ठीक है, आगे देखिए, 10 अक्टूबर सन 45 का दिन टोपी के जीवन में क्या महत्व रखता है? 10 अक्टूबर सन 45 का वैसे तो कोई बड़ा महत्व नहीं है, कोई बहुत मतलब हिस्टोरिकल डे नहीं है वो, लेकिन ये दिन टोपी के जीवन में विशेष है। क्यों है? क्योंकि इस तारीख को इफ़्फ़न के पिता का तबादला हुआ। तबादला वो वहां से जाके मुरादाबाद चले गए, तो उनका तबादला हो गया था, ट्रांसफर हो गया था। अब उसके ट्रांसफर होने से हम ये डेट क्यों इंपॉर्टेंट हो गई है, क्या ऐसा? ये देखिए, यह तबादला इफ़्फ़न की दादी के देहांत के थोड़े ही दिनों के बाद हो गया था, उसकी दादी के देहांत के बाद हो गया था।
टोपी अकेला हो गया था। टोपी के जीवन में ये दिन बहुत बड़ा था। क्यों बड़ा था? क्योंकि टोपी जिससे भावनात्मक रूप से जुड़ा हुआ था, उसकी दादी वो उसे पहले ही छोड़ के चली गई थी। इफ़न की जो दादी थी वो उसे पहले ही छोड़ के चली गई थी। एकमात्र जो उसका साथी रहा था, उसके साथ था, वो था उसका मित्र इफ़न। और अब इस दिन क्योंकि उसके पिता का, इफ़न के पिता का तबादला हो गया था, तो इफ़न भी उसको छोड़ के जाने वाला था। मतलब अब इस तारीख के बाद अब वो पूरी दुनिया में उसे ऐसा लग रहा था जैसे कि वो बिल्कुल अकेला है। और जब इंसान अकेला हो जाता है तो वो उसको, वो जो दिन है वो उसे बहुत ख़राब लगने लगता है, बहुत ही उसे परेशान करने वाला वो दिन था। क्योंकि इफ़न के पिता की जगह आने वाले नए कलेक्टर के तीनों बेटों में से किसी ने भी उसकी दोस्त, वो तो खैर बाद में आने वाले थे, लेकिन उन तीनों बेटों में से उसकी किसी से कोई दोस्ती नहीं थी, सिर्फ मात्र इफ़न से उसकी दोस्ती थी। तो इस दिन ये देखिए मेन चीज़, इसका मेन पॉइंट ये है कि 10 अक्टूबर सन सैंतालीस का जो दिन था, उस दिन तबादला होने की वजह से, इफ़न के पिता का तबादला होने की वजह से इफ, जो टोपी शुक्ला था वह अपने आप को बहुत ही अकेला फील कर रहा था। दो पॉइंट्स आपने इसमें डालने हैं, क्योंकि पहले दिन उनका तबादला, इस दिन उनका तबादला हो गया था और उनके तबादले की वजह से इफ़न भी अब उनको छोड़ के जा रहा था। पहले ही उसकी दादी उसको छोड़ के चली गई थी, अब इफ़न के जाने की वजह से, इस इफ़न के जाने की खबर सुनकर वह अंदर से भावनात्मक रूप से बहुत ही आ, परेशान हो गए थे, बहुत ही दुखी हो गए थे। ठीक है, हो गया। नेक्स्ट देखिए, इफ़न ने टोपी, टोपी ने इफ़न से दादी बदलने की बात क्यों कही? क्यों कही? दादी तो दोनों की दादी है, दादी दोनों की एक जैसी है, फिर क्यों कही? ये मैं आपको बता चुकी हूँ, एक बार फिर से सुन लीजिए, बात पक्की हो जाएगी, दिमाग में भी घुस जाएगी। आगे देखिए, दस अक्टूबर टोपी की दादी का स्वभाव अच्छा ना था, अच्छा ना था ऐसा नहीं लिखेंगे हम, ये सेंटेंस यहाँ से हटा दीजिए, अच्छा ना था नहीं, टोपी की दादी का स्वभाव कठोर था। अच्छा नहीं, हम कभी भी बड़ों के लिए इस तरह से नहीं लिखते हैं। वह हमेशा टोपी को डांटती फटकारती थी, वह कभी भी उससे प्यार से बात नहीं करती थी। टोपी की दादी परंपराओं से बंधे होने के कारण कट्टर हिंदू थी, ये हम पहले ही जान चुके हैं। वे टोपी को इफ़न के घर जाने से रोकती थी। दूसरी ओर इफ़न की दादी बहुत नरम स्वभाव की थी, जो बच्चों पर क्रोध करना नहीं जानती थी। इसी स्नेह के कारण टोपी इफ़न से अपनी दादी बदलने की बात कर रही थी। ठीक है, जैसी उसकी दादी थी उससे जस्ट विपरीत, बिल्कुल विपरीत इफ़न की दादी थी, और वह इफ़न की दादी से भावनात्मक रूप से जुड़ चुका था, उनसे बहुत उसे स्नेह था, उनसे उसे बड़ा लगाव हो गया था। तो वो चाहता था कि मेरी दादी से तो मुझे कोई बहुत प्यार है नहीं, तो तुम मेरी दादी ले लो, मैं तुम्हारी दादी ले लूँ। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छा है, आ सकता है, समझ लीजिए इसको। सिंपल क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट है, और इसको मैं दो तीन बार बता भी चुकी हूँ। आगे देखिए, पूरे घर में इफ़न को अपनी दादी से ही स्नेह क्यों था? क्यों था? क्योंकि इफ़न की दादी उससे विशेष स्नेह करती थी। इफ़न की जो दादी थी ना, वो नरम दिल औरत थी, ठीक है, एक ही, एक बहुत ही नरम दिल औरत थी, सहृदय औरत थी। सहृदय मैंने आपको पहले भी बताया था, सहृदय शब्द जो है नरम दिल व्यक्ति के लिए प्रयोग किया जाता है। अच्छा शब्द है, आप इसको अपनी डिक्शनरी में शामिल कर लीजिए। और इसको देखिए, वह हमेशा टोपी को डांटती फटकारती थी और कभी, सॉरी, पूरे घर में इफ़न को अपनी दादी से ही विशेष स्नेह था। प्यार तो उसे अपने अब्बू, अम्मी, अपनी बाजी, अपनी छो-, बाजी छोटी बहन से भी था, पर ये सभी उसे कभी कभार तो डांट देते थे, लेकिन उसकी दादी जो थी वो उसे कभी भी नहीं डांटती थी, हमेशा दु-, अ, दुलारती थी, हमेशा प्यार करती थी और उसकी बात, उससे बातें करती थी। वह रात को उसे तरह तरह की कहानियां सुनाती थी, इसलिए वह उसे दादी से बहुत प्यार था। सिंपल सी चीज है। आगे देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फिर से आ गया है, एक बार देख लीजिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये समझ लीजिए कि इस लेसन में से आपका एक तीन नंबर का क्वेश्चन फिक्स है। अगर आपने इसको ध्यान से सुन लिया तो तीन नंबर आपके फिक्स हैं, पूरे हैं और कुछ भी नहीं है इसमें, सिर्फ आपकी अभिव्यक्ति जो आपको मैं कहूँगी जो इम्प्रे-, जो आप एक्सप्रेस करते हैं वो कितने अच्छी तरह से कर लेते हैं, बस ये उसके ऊपर डिपेंड करता है। तीन नंबर का क्वेश्चन है, कम से कम तीन प्रॉपर पॉइंट आपको लिखने ही लिखने हैं। प्रॉपर पॉइंट तीन लिखने के लिए आपको कम से कम पाँच छह लाइनें यूज करनी ही करनी है। देख लीजिए किस तरह से करनी है। इफ़न की दादी के देहांत के बाद टोपी को उसका घर खाली क्यों लगने लगा? आ सकता है क्वेश्चन, आ सकता है क्या आएगा ही, ये समझ लीजिए आप। इफ़न की दादी स्नेहमयी थी, स्नेहमयी थी, स्नेही थी। वह टोपी को बहुत दुलार करती थी। टोपी को स्नेह और अपनत्व की जरूरत थी, क्योंकि टोपी को और कोई घर में उसको कोई समझता ही नहीं था, उसको, उसको समझते तो थे, प्यार तो करते थे, लेकिन उसके साथ समय नहीं बिताते थे, उससे बातें नहीं करते थे, उसे अपनत्व जो मिलना चाहिए वो उसे अपने घर में नहीं मिलता था। टोपी जब भी इफ़न के घर आता था वह अधिकतर उसकी दादी के पास बैठने की कोशिश करता था, क्योंकि उसकी दादी उससे बातें करती थी, क्योंकि उस घर में वही उसे सबसे अच्छी लगती थी। दादी के ये अच्छी लगती थी कि बजाय दादी उससे उससे बातें करती थी। दादी के देहांत के बाद टोपी के लिए वहां कोई भी नहीं था। अब दादी ही चली गई तो अब उससे बातें कौन करे, उसके वो किसके पास जाके बैठे। टोपी को वह घर खाली लगने लगा, क्योंकि इफ़न के घर का केवल एक आकर्षण था जो टोपी के लिए खत्म हो चुका था। इसी कारण टोपी को इफ़न की दादी के देहांत के बाद उसका घर खाली खाली सा लगने लगा। ठीक है, सिंपल सी चीज है, पहले व्याख्यान में भी मैं आपको बता चुकी हूँ, अभी फिर से मैंने आपको बता दिया है। होप I clear हो चुका होगा आपको। नेक्स्ट देख लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक बार पढ़ लेना जरूर, फिर से पढ़ लेना तो पक्का हो जाएगा। टोपी और इफ़न की दादी अलग-अलग मजहब और जाति के थे, पर एक अ-, अनजान अटूट रिश्ता रिश्ते से बंधे थे। इस कथन के आलोक में अपने विचार स्पष्ट कीजिए। देखिए, मैं आपको एक बार बता, एक बात बता देती हूँ। आपको ये लगता है कि भाव स्पष्ट करने के लिए आएगा कि नहीं आएगा, व्याख्या आएगी कि नहीं आएगी। देखिए, व्याख्या प्रॉपर तरीके से नहीं आती है, लेकिन एक लाइन दे दी जाती है, उसके, उस लाइन को देखते हुए प्रश्न पूछा जाता है कि इस लाइन को देखते हुए आप इस प्रश्न का उत्तर दीजिए। इस तरह से आ सकता है। या <clears throat> अगर पद्य है तो इस लाइन का भाव स्पष्ट कीजिए, वो आ सकता है। गद्य है तो ये जो है जैसे अलग अलग मजहब और जाति के थे पर एक अनजान रिश्ते से बंधे हुए थे, इस कथन पे अपने विचार प्रकट कीजिए। विचार प्रकट कीजिए मतलब इस कथन को एक्सप्लेन कीजिए, क्या समझते हैं आप इससे, इसमें क्या है ऐसा जो आपको समझ में आ रहा है। तो इस तरह से कुछ भी क्वेश्चन बन सकता है। इसको एक समझ लीजिए भावार्थ को या एक अर्थ को एक क्वेश्चन के रूप में ढाल दिया गया है। तो क्वेश्चन किसी भी तरह से आ सकता है, हमें सिर्फ उसका समझना है, उसका भाव क्या है। देखिए, बच्चा कोमल तथा निष्कपट स्वभाव का होता है, ये आपको पता है, निष्कपट होता है, निश्चल होता है। उसके लिए मजहब और जाति का कोई महत्व नहीं है, उसके लिए मजहब और जाति, धर्म, इन सब चीज़ों का कोई मतलब नहीं है, उन्हें इन सब चीज़ों से कोई लेना देना नहीं होता, वो उस लेवल पे जाके कभी नहीं सोचता। वह तो इन सब बातों से अनजान होता है, उन्हें ये सब चीज़ें नहीं पता होती। उसे जहाँ भी प्यार और ममता मिलती है उसी की ओर खींचा चला जाता है, वो उसी की ओर आकर्षित हो जाता है। इसीलिए तो इफ़्फ़न की दादी का स्नेह और ममता टोपी को मजहब और जाति की दीवारों के पार अपनी ओर खींचती, खींच लेती थी और दोनों अनजान होते हुए भी एक अटूट रिश्ते में बंध जाते थे। दोनों में कोई एज का, कोई मतलब समझ लीजिए जाति का, कहीं कोई भी एक, एक चीज़ नहीं थी, कोई भी उनमें एक कॉमन चीज़ नहीं थी, लेकिन फिर भी उन दोनों के बीच में एक अटूट रिश्ता था। कोई खून का रिलेशन नहीं था, खून का रिश्ता नहीं था, लेकिन फिर भी उन दोनों में एक प्यार का रिश्ता था, अपनत्व का रिश्ता था। ठीक है, वो दोनों एक दूसरे को समझते थे, एक दूसरे को प्यार करते थे, उन दोनों को एक दूसरे से बातें करना अच्छा लगता था। तो ये था उसका खास। ठीक है, नेक्स्ट दी, एक ही कक्षा में दो बार बैठने से टोपी को निम्नलिखित भावनात्मक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। ये मैं आपको बता चुकी हूँ, नाइन्थ क्लास में वो दो बार फेल हो चुका था। <clears throat> वह अकेला पड़ गया था क्योंकि उसके दोस्त दसवीं कक्षा में थे और उसमें उसका कोई नया दोस्त नहीं बन पाया था। वह शर्म के कारण किसी के साथ अपने दिल की बात नहीं कर पाता था। वह अध्यापकों की एक मिनट, वह अध्यापकों की हंसी का पात्र होता था क्योंकि कक्षा में आने पर अध्यापक कमजोर और लड़कों के रूप में उसका उदाहरण देते थे और उसे अपमानित करते थे। कक्षा के छात्र भी उसका मजाक उड़ाते थे। आपको पता ही है, अगर कोई बच्चा कक्षा में फेल हो जाता है या अच्छा परफॉर्म नहीं करता है तो उसके विषय में अच्छा एक इम्प्रेशन जो होता है वो अध्यापक के दिमाग में भी नहीं होता है। आपने देखा होगा कि कक्षा में अध्यापक भी जब आते हैं तो जो इम्पोर्टेंट, जो इंटेलिजेंट बच्चा है उसी से ज़्यादा बात की जाती है, उसी से पूछा जाता है, उसी से उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। तो उसी तरह से जब ये इफ़न जो है, ये टोपी शुक्ला जो है, जब ये फेल हो गए थे तो इनको एक कमज़ोर छात्र की श्रेणी में डाल दिया गया था और इनको छात्र अध्यापक जो हैं वो भी उनको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं समझते थे। नेक्स्ट देखिए, टोपी के भावनात्मक परेशानियों के मद्देनजर रखते हुए शिक्षा व्यवस्था में कुछ आवश्यक बदलावों की आवश्यकता है, सुझाव दीजिए। ये देखिए, मैं आपको पहले भी कई बार बता चुकी हूँ, जो प्रश्न आज के वर्तमान स्थिति से जुड़े हुए होते हैं, वर्तमान स्थिति के विषय में बताए जाते हैं, जिनका उत्तर वर्तमान स्थिति से संबंधित होता है, उन प्रश्नों के उत्तर आ सक, वे प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, आ सकते हैं। तो इसलिए हम इस प्रश्न को इंपॉर्टेंट समझ रहे हैं और ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इंपॉर्टेंट। किसी भी छात्र को एक ही कक्षा में दो बार फेल नहीं करना चाहिए, ठीक है। पहला हम ये कहेंगे कि किसी भी छात्र को, देखिए ये एक उत्तर है, इसके अलावा भी आपके उत्तर हो सकते हैं, कोई जरूरी नहीं है कि आपको एज इट इज लिखना है इसका आंसर। जो आपके दिमाग में आता है कि भावनात्मक परेशानियों को मद्देनजर रखते हुए शिक्षा व्यवस्था में आप कौन से सुधार चाहते हैं, आपकी दृष्टि में कौन से सुधार होने चाहिए, आपको क्या लगता है कि ये शिक्षा में है, अगर ये पढ़ाई में है, ये नहीं होना चाहिए, इसकी जगह पे ये होना चाहिए, तो उसमें आप भी अपने विचार बता सकते हैं। कोई जरूरी नहीं आपको एज इट इज इसका आंसर लिखना है ये वाला, मैं ये बता रही हूँ, इसके अलावा भी आपके विचार हो सकते हैं। अगर आपके विचार यूनिक हैं तो उनका स्वागत अधिक करेगा एग्जामिनर, तो उनको भी आप लिख सकते हैं। किसी भी छात्र को एक ही कक्षा में बार बार फेल नहीं करना चाहिए, क्यों? इससे उसको एक जो इंसल्ट होती है, जो अपमान झेलना पड़ता है, वो उसे नहीं झेलना पड़ेगा। दूसरी बार उसे अगली कक्षा में बैठे बैठने देना चाहिए। छात्र जिस विषय में पास ना हो रहा हो उसे उसे उससे हटा दिया जाना चाहिए, विषय चुनाव की छूट मिलनी चाहिए, ये है ऑलरेडी। बच्चों को अंकों के आधार पर नहीं अपितु ग्रेड के आधार पर अगली कक्षा में भेज देना चाहिए। आपको पता है आजकल ये चीज़ हो चुकी है कि अब हम अंक 10th में जो है अंक नहीं आते हैं कई बार, उसमें ग्रेड दी जाती है, है ना, और कुछ सब्जेक्ट तो हैं जिनमें हमें ग्रेड ही मिलती है, तो ये ऑलरेडी हो चुका है, कुछ जगह हो चुका है, कुछ जगह नहीं भी हुआ है अभी।
अध्यापकों को कड़ा निर्देश देना चाहिए कि कक्षा में फेल होने वाले छात्रों को अपमानित न करके उनका हौसला बढ़ाते रहें। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपको लिखना ही लिखना है। अध्यापक को ये निर्देश देना चाहिए कि वे बच्चे का अपमान ना करें, बल्कि उनका उनका उत्साहवर्धन करें, उनको और कहें कि कोई बात नहीं बेटा, अगर ऐसा कभी हो गया है तो कोई बात नहीं, आप फिर से मेहनत करिए, आपके अंदर वो चीज़ है कि आप आगे बढ़ जाएंगे, आप आगे बढ़ सकते हैं, तो आप फिर से मेहनत करो, आपको जो नहीं आता है वो हम आपको बताएंगे, आप, आप इसको करें। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है, अध्यापकों को बच्चों की समझना, बच्चों की जो मनस्थिति है, अध्यापकों को इसमें आपको ये अध्यापकों को बच्चों की मनः स्थिति को समझना चाहिए। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। अध्यापक अगर बच्चों की मनस्थिति को नहीं समझेंगे और अगर उन्हीं को, उनको उसी तरह से करेंगे जिस तरह से दूसरे बच्चों को कर रहे हैं, तो वे जो बच्चे हैं वो हमेशा के लिए पिछड़ जाएंगे, हमेशा के लिए अपने तनाव में चले जाएंगे। तो उनकी स्थिति को समझना आवश्यक है। ठीक है, ये पॉइंट हो गया एक। आगे देखिए, इफ़्फ़न की दादी टोपी को अपने ही परिवार के सदस्यों के उपहास से किस तरह बचाती थी? एक बार पढ़ने वाला क्वेश्चन है। टोपी जब इफ़्फ़न के घर जाता था घर जाता था तो वह इफ़्फ़न की दादी के पास ही बैठने की कोशिश करता था। वह इफ़्फ़न की अम्मी और उसकी बाजी के पास न जाता न बैठता। वे दोनों प्राय टोपी को उसकी बोली के लिए छेड़ती और हंसती। जब बात बढ़ने लगती तो दादी ही बीच बचाव करती थी, तू उधर जाता ही क्यों है। मैं इस तरह से टोपी को अपने परिवार के सदस्यों द्वारा किए गए उपहास से टोपी को बचाती थी। ठीक है, सिंपल सी बात है, इसमें कोई बहुत ज़्यादा कुछ समझाने वाला नहीं है। टोपी के पिता को भी ये पसंद नहीं था कि टोपी इफ़्फ़न से दोस्ती रखे, पर उन्होंने इसका फायदा कैसे उठाया? क्यों? उन्हें पता था टोपी के जो, इफ़्फ़न के जो पिता हैं वे अच्छी पोस्ट पर हैं, सरकारी हैं, तो इसीलिए उनको कभी भी बुरा नहीं लगा कि आ, मतलब वैसे तो उनको लगता था कि वो मुसलमान फ्रेंड क्यों बनाया हुआ उसने, लेकिन क्योंकि उसके पिता जो थे, इफ़्फ़न के जो पिता थे वो बहुत ही ऊंचे सरकारी अफसर थे, तो उन्हें ऐसा नहीं लगा कि इफ़्फ़न से उसकी दोस्ती नहीं होनी चाहिए। देखिए इसको किस तरह से लिखना है। टोपी के पिता और घर के अन्य सदस्यों को बिल्कुल भी ये पसंद नहीं था कि टोपी किसी मुसलमान लड़के से दोस्ती करे, सिंपल, या उसके घर आए जाए। टोपी को जाति धर्म से क्या लेना देना था। टोपी के पिता ने जैसे ही जाना कि इफ़्फ़न के पिता कलेक्टर हैं, ठीक है, कलेक्टर हैं, तो उन्होंने अपने क्रोध को दबाया और तीसरे दिन ही दुकान के लिए कपड़े और चीनी का परमिट ले आए। ठीक है, तो उनको जब ये पता चला कि वे सरकार, सरकारी नौकरी पर हैं और बहुत ही ऊंची पोस्ट पर हैं, यानी कलेक्टर हैं, तो उनको नहीं लगा कि उनका पुत्र अगर बेटा अगर जा रहा है, इफ़न से दोस्ती कर रहा है तो इसमें कोई बुरी बात है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। टोपी एक दिन के लिए सही अपने बड़े भाई मुन्नी बाबू, उनका जो बड़ा भाई था मुन्नी बाबू, वो उससे बड़ा होना चाहता था। क्यों बड़ा होना चाहता था? देखिए बाल मन की प्रतिक्रिया, बच्चों के मन में क्या क्या चीजें आती हैं। पहली चीज उसने कही कि मेरी दादी को तुम एक्सचेंज कर लो। दूसरी चीज ये थी कि मुझे उसे लगता था कि एक दिन के लिए ही सही मैं अपने बड़े भाई मुन्नी बाबू से बड़ा हो जाऊं। क्यों? ये देखो, इफ़न से दोस्ती करने के कारण जब टोपी की पिटाई हो रही थी तभी उसके बड़े भाई मुन्नी बाबू ने दादी से शिकायत करते हुए कहा था कि ये टोपी एक दिन रहीम कबाबची की दुकान पर कबाब खा रहा था। तो टोपी को बहुत गुस्सा आया क्योंकि वह कबाब को हाथ तक नहीं लगाता था, कबाब तो स्वयं मुन्नी बाबू ने खाया था। यह बात घर में न बताने के लिए उसने एक अन्य रिश्वत दी थी। इसका मजा चखाने के लिए टोपी मुन्नी बाबू से बड़ा होना चाहता था। ये देखो, मुन्नी बाबू जो था, उसका जो भाई था, वो इसकी जो टोपी की पिटाई तो हो ही रही थी, तो उसमें उसने आग में घी का काम किया और उसकी शिकायत की कि ये तो एक बार कबाब भी खा रहा था। तो जबकि ऐसा नहीं था, वो कबाब नहीं खा रहा था, कबाब कौन खा रहा था? मुन्नी बाबू खा रहे थे। फिर भी उन्होंने टोपी के ऊपर इल्जाम लगाया। तो वो टोपी ये चाहता था कि एक दिन को मैं ना इनका बड़ा भाई बन जाऊं तो मैं इनको बताऊं कि किस तरह से बड़ा भाई बन के और शिकायत की जाती है और मैं इनको अपने से नीचे दबाऊं। ठीक है, प्रेम जाति और उम्र का बंधन नहीं मानती, स्पष्ट कीजिए। ये इंपॉर्टेंट चीज है। प्रश्न इस तरह से भी आ सकता है, डिफरेंट रूप में भी आ सकता है। उत्तर वही है जो अभी तक हम कर रहे हैं। टोपी और इफ़न की दादी में घनिष्ठ प्रेम था, यह हम जानते हैं, ऑलरेडी डन। टोपी कट्टर हिंदूवादी ब्राह्मण परिवार का था, ये भी हमने पहले ही कर लिया है। तो इफ़न की दादी पक्की रोजा नमाज रखने वाली, यह भेद भी इन दोनों में एक दूसरे से प्रेम को रोक नहीं पाया। ठीक है, दोनों में बहुत ही भेद था लेकिन फिर भी एक दूसरे से घनिष्ठ प्रेम था। एक और टोपी आठ साल का था और दादी बहत्तर साल की। इन पर दोनों ने एक दूसरे को अपना समझा और प्रेम के अटूट बंधन में बंधे। इससे स्पष्ट होता है कि प्रेम जाति और उम्र का बंधन नहीं स्वीकारती। ये हम आपको एक्सप्लेन कर चुके हैं, इंपॉर्टेंट चीज है। इस तरह से नहीं तो किसी भी तरह से आएगा, उत्तर आपको सेम लिखना है, आप देख लीजिएगा।
टोपी शुक्ला पाठ के आधार पर बताइए कि टोपी को किन किन पर, किन किन से अपनापन मिला? क्या आप आज के समय में भी ऐसा अपनेपन की प्राप्ति संभव है? ये मैं आपको बता चुकी हूँ। टोपी शुक्ला को इफ़न की दादी से, इफ़न से, घर की नौकरानी सीता से अपनापन मिला। टोपी और इफ़न सहपाठी थे, समवयस्क थे, समवयस्क थे मतलब हम उम्र थे, इतने निकट आ गए थे कि उन्हें अपनापन मिलने लगा था। इसी प्रकार इफ़न की दादी और सीता की इफ़न, सी, सीता ही इफ़न के दुख को समझती थी और अपना अपनत्वपूर्ण व्यवहार करती थी। हाँ, आज के समय में ऐसा अपनापन प्राप्ति होना मुश्किल है। अपनेपन की राह में जाति, धर्म और उम्र आड़े आती है। आगे आइए। किन बातों से पता चलता है कि टोपी को इफ़न की दादी बहुत प्रिय थी? या मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ, इसको आप अपनी अपनी तरफ से भी कर सकते हैं। टोपी जब भी इफ़न के घर जाता था उसकी दादी पास के पास बैठता था। दादी पूर्वी भाषा बोलती थी और वो उसके दुख को और भावनाओं को समझती थी। अम्मी और बाजी जब टोपी की हंसी उड़ाते थे तो वह बीच बचाव करती थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आगे बढ़ जाइए। ठीक है, सारे प्रश्नोत्तर हमने कर लिए हैं। इस प्रश्न को, इस पाठ को हमने बहुत अच्छी तरह समझ लिया है, प्रश्नोत्तर सारे समझ लिए हैं। अब अगर इसमें से कोई भी प्रश्न या कोई भी किसी भी तरह का प्रश्न आता है तो आप उसको आराम से कर सकते हैं, ये मेरा वादा है। अगर आपने तरीके से इसको सुना है, एक बार अगर इसको लाइक किया है, शेयर किया है, तो इसको ज़रूर सुना भी होगा। अगर सुना है तो नंबर भी पूरे मिलेंगे। तो इसी के साथ हम इसको यहीं ख़त्म करते हैं। Thank you.